खरगोन जिले के सुदूर इलाकों में आज भी बिजली पानी जेसी मूल भू सुईधाओं के लिए गरामिन तरस रहें मंगलवार को जिर्निया जनपत के ग्राम बेडालिया पंचायत के इमली फालिया के कोठारिया फालिया के ग्रामिन बिजली पानी की समस्या को लेकर जन सुनवाई पहुचे थे यहां कलेक्टर के नाम आवेदन सोप कर समस्या के निराकरण की मांगी ग्रामेंट गोरेलाल सोनारिया, लाल सिंग भूरला, रमेस राई सिंग ने बताया कि वह करीब 40 वर्षों से इन फालिय में बैसे हैं। यहां बिजली पानी के साथ आवा जाही के लिए भी सुगम मार्ग आज तक नहीं बना है। यह भी ग्राम खोई जाते हैं। ग्रामेंटों ने नाराजगी जताते वे कहा कि चुनाओ के समय उन्हें जन प्रतिनीधी भरोसा दे जाते हैं। कि बिजली, पानी, सडक जैसे सुईधाएं देंगे लेकिन चुनाओ के बाद कोई गाउ नहीं आता। ब्यूरो रिपोर्ट खरगवन। प्लिशने के बिजली के कारण ना तो रात में पढ़ पाते हैं। सुर्शने के समोच्छे को बिजली को लेकर हमें आता है। सर मानके हम तो मानके साल से मतलब आप पर निवास में थे और चात्पर गाउने तक का बिजली निया पर आताइए। हम विजली की समश्य है हमारी नातों पर रस्ति के समय आए कुछ भी नहीं है जब तक देखो विजली पाशी हो गई हमारे फाल्या में सब छोड़ दिया जो सर्पन पहला निया सर्पन था दूसरा विश्ता आ गया हो भी नहीं नहीं बच्चा की पड़ाय होती है नहीं पानी हम हमारा यहां कम सी कम 40 मकान है क्या नाव है फाल्या कर दे है किलोमेटर है यह संना इस सिवना अचिया कर पाएंगे का आप अब आफ थे लिए अपया इस आफे आवेदन दिया है उनों ना अचिवचा पर लिए जंव और आपना नानाव नत्रो पनाड़ी आप देख रहे हमारा चैनल आजड़ी 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें